नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि बकाया एरियर पर केंद्र सरकार का बड़ा फैसला, इन लोगों को मिलेगा एरियर का पैसा। तो दोस्तों, किन लोगों को एरियर का पैसा मिलेगा हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्र की मोदी सरकार सैंतालीस लाख अड़सठ हजार केंद्रीय कर्मचारी और अड़सठ लाख बैसठ हजार पेंशनरों को बड़ी खुशखबरी देने जा रही है। केंद्र सरकार ने 7thpaycommission के तहत केंद्रीय कर्मचारियों को एक के बाद एक बड़ा तोहफा दिया है। लगातार तोहफे देने के बाद केंद्र सरकार अपने एक करोड़ से अधिक कर्मचारी और पेंशन भोगियों को जोर का झटका धीरे से दिया है। लंबे समय से 18 महीने के बकाया डीए एरियर और डीआर का इंतजार कर रहे कर्मचारी और पेंशनरों को मायूसी का सामना करना पड़ रहा है। केंद्र सरकार ने एक बार फिर साफ कह दिया कि केंद्र कर्मचारी और पेंशनरों को साल 2020 से अटके 18 महीने के बकाया डीए एरियर का पैसा नहीं दिया जाएगा। दोस्तों, केंद्र सरकार ने साफ-साफ कहा है कि कोरोना संक्रमण के समय रोके गए डीएनएस अलाउंस यानी महंगाई भत्ते का पैसा नहीं दिया जाएगा। लंबे समय से 18 महीने के डीए एरियर का इंतजार कर रहे केंद्रीय कर्मचारियों को ये एक बड़ा झटका माना जा रहा है। केंद्र सरकार ने साफ कह दिया कि जनवरी 2020 से जून 2021 तक रोके गए डीए एरियर नहीं दिया जाएगा। वित्त मंत्रालय ने पेंशन भोगियों से तत्काल राहत कार्य के लिए कोविड नाइन्टीन महामारी के वक्त रोकी गई महंगाई राहत की 3 किस्तों को जारी करने के अनुरोध को ठुकरा दिया है। पेंशन नियमों की समीक्षा के लिए शैक्षणिक एजेंसियों की स्थायी समिति की 32वीं बैठक में व्यय विभाग के एक प्रतिनिधि ने साफ कह दिया कि पिछले डी और डीआर की एरियर राशि को जारी नहीं किया जाएगा। डीओआई केंद्र वित्त मंत्रालय की ही एक शाखा है। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारी का महंगाई भत्ता 1 जुलाई से बढ़ाकर 28% किया था। इससे पहले 17% की बढ़ोतरी हुई थी। वहीं अक्टूबर 2021 में इसे 3% और बढ़ाकर 31% पर पहुंचा दिया था। वहीं मार्च 2022 में एक बार फिर महंगाई भत्ते में 3% की बढ़ोतरी हो चुकी है। केंद्रीय कर्मचारी संगठन सरकार पर 18 महीने के बकाया डीए एरियर के लिए लगातार दबाव डाल रहे थे। इन लोगों का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है कि वेतन और अलाउंस कर्मचारियों का हक है, ऐसे में कर्मचारियों को 18 महीने के डीए एरियर का लाभ मिलना चाहिए। एक मोटे अनुमान के मुताबिक लेवल 1 के कर्मचारी का डीए बकाया ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी रुपये से लेकर सैंतीस हजार पाँच सौ चौवन रुपये तक है।
लेवल थर्टीन सीपीसी मूल वेतनमान एक लाख तेईस हज़ार सौ रुपये से लेकर दो लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये है। या लेवल फोर्टीन पर कर्मचारियों पर एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर दो लाख अठारह हज़ार दो सौ रुपये का डीए बनता है। एरियर की राशि अलग अलग ग्रेड के कर्मचारियों के लिए अलग अलग होती हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि सरकारी कर्मचारी और सार्वजनिक क्षेत्र के कर्मचारी और पेंशन भोगियों को महंगाई भत्ता और महंगाई राहत दिया जाता है। सरकारी कर्मचारियों के रहन सहन को बेहतर करने के लिए डीए दिया जाता है और यह सरकारी कर्मचारी और पब्लिक सेक्टर के कर्मचारी और पेंशन भोगियों को दिया जाता है। इसे देने की वजह यह है कि बढ़ती महंगाई में कर्मचारियों का रहन सहन बेहतर रहे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।